बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम आपको कीमा और फलियों की रेसिपी देंगे जो बनाना बहुत आसान है। सबसे पहले चलते हैं रेसिपी की तरफ। कीमा लिया हमने हाफ़ के जी, प्याज लिए हमने चार से पाँच अदद, लहसुन दस से बारह जवे, टमाटर हमने लिए दो बड़े साइज़ के, नमक, साबुत ज़ीरा, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, फलियाँ तकरीबन एक किलो के बराबर ली हमने, पाँच से छः अदद हरी मिर्चों का पेस्ट लेंगे और गरम मसाला लास्ट पे डालने के लिए। सबसे पहले हमने कीमे को गलाना है। प्रेशर कुकर में हमने कीमा ऐड करना है। जो हमने हमने फ्रोज़न कीमा लिया, आप चाहें तो फ्रेश भी ले सकते हैं। प्याज और लहसुन इसमें शामिल किया, तमाम पाउडर मसाले ऐड किए इसमें। टमाटर जो हमने रफली बड़े साइज़ के टू लिए थे वो ऐड किए। पानी एक कप के बराबर जिसमें कीमा अच्छे से गल जाए। अब हमने इसको वेट लगा देना है ताकि कीमा गल जाए और टमाटर भी गल जाए। इसको 10 से 12 मिनट के लिए हमने वेट लगाया बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे। कीमा भी अपना पानी छोड़ता है और हमने इसको 12 मिनट के करीब वेट लगाया। अब हम इसका वेट चेक करेंगे। कीमा आलमोस्ट गल चुका है और जो टमाटर की स्किन है ना उसको हमने रिमूव कर देना है। टमाटर की स्किन नहीं गलती, इसको हम रिमूव कर देंगे अच्छे से और इसका पानी जो इसके अंदर है थोड़ा सा वो हम मीडियम फ्लेम पे इसको ड्राई कर लेंगे इसके पानी को। पहले सबसे पहले हमने टमाटर की स्किन को रिमूव करना है। ये बिल्कुल अच्छी नहीं लगती नज़र आते हुए, इनके छिलके बिल्कुल नहीं गलते, इनको हम रिमूव कर देंगे सब। और फिर हम इसमें ऑयल डालेंगे हाफ़ कप के करीब और इसकी बुनाई शुरू करेंगे। कीमे को अच्छे से भूनना है यहाँ तक कि इसका ऑयल ना ऊपर आ जाए। पानी भी साथ साथ गला लेना है। अब हमने इसमें हरी मिर्चें शामिल की, हरी मिर्चों का पेस्ट। पानी भी साथ साथ ड्राई हो रहा है और कीमे की बुनाई भी हो रही है। कीमे को अच्छे से भूनना है और चम्मच चलाते रहना है ताकि हमारा मसाला नीचे लगे ना। ऑयल कीमे ने छोड़ दिया है, कीमा हमारा गल चुका है। ये बनाना बहुत ही आसान है। इसमें स्पाइसेस आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा सालन बन के तैयार होता है। अब हमने इसमें फलियां ऐड कर दी फ्रोज़न, आप चाहें तो फ्रेश भी ले सकते हैं, हमारे पास फ्रोज़न पड़ी थी, हमने वो ऐड कर दी। बहुत जल्दी ये गल जाती हैं, ये कुछ टाइम सीज़न में आती हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे, तकरीबन एक कप के करीब हमने इसमें और पानी ऐड किया। फलियों को मिक्स करेंगे दो से तीन बार। जैसे हमारा पानी थोड़ा बॉयल आएगा हम इसको फिर से वेट लगा देंगे। वेट में बहुत जल्दी, प्रेशर कुकर में बहुत जल्दी फलियां गल जाती हैं। हमने इसको वेट लगाया मीडियम फ्लेम पे। इसको फिर हम 10 से 12 मिनट के लिए रखेंगे, टाइम आप नोट कर लीजिएगा। दस से बारह मिनट के बाद फलियाँ हमारी गल चुकी हैं। अगर आप फलियाँ चेक कर लें, अगर आपकी नहीं गली तो आप इसको फिर से वेट लगा देंगे। आलमोस्ट दस या पंद्रह मिनट में ये गल के बिल्कुल तैयार हो जाती हैं। अगर आपको लगे कि इसमें पानी है तो आप इसका पानी हल्की आंच पे इसको पानी को बिल्कुल खुश्क कर लें। पानी बिल्कुल ड्राई होना चाहिए, फिर ही अच्छी बनती हैं। इसमें भी अब थोड़ा सा पानी है, हम इसको लो फ्लेम पे इसके पानी को बिल्कुल ड्राई कर लेंगे और साथ साथ चम्मच को चलाते जाएंगे कि फलियाँ नीचे ना लगें। आलमोस्ट पानी भी इसका ड्राई हो चुका है। अब ये बिल्कुल आलमोस्ट तैयार है, बिल्कुल पानी इसका खुश्क हो चुका है। लास्ट पे आप इसमें गरम मसाला और हरी धनिया के साथ इसको गार्निश कर लें। ये बनाना बहुत आसान है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।